नेशन टीवी इस वक्त ग्राउंड रिपोर्टिंग कर रही है महुआ नगर परिषद का। महुआ नगर परिषद इसी बार हुआ है और एक्सटेंशन भी हुआ है। अभी चूँकि 25 जो है वार्ड बने हैं। हालांकि महुआ की बात करें तो महुआ जो है राजनीति का गढ़ रहा है। जब तेज प्रताप जी यहाँ से विधायक थे मुकेश रोशन जी के पहले, तो उन्होंने यहाँ पे महुआ में मेडिकल कॉलेज के भी स्थापना की, जो कि महुआ वासियों के लिए बहुत बड़ा उपलब्धि माना जा रहा है। लेकिन अभी चूँकि नगर निकाय चुनाव है तो बहुत सारे प्रत्याशी जो है चुनाव मैदान में हैं। उप सभापति, वार्ड कमिश्नर और सभापति के तीन तीन जो है पब्लिक जो है इस बार वोट करने जा रही है। कुछ कैंडिडेट जो है लगातार क्षेत्र का विजिट कर रहे हैं और लोगों से मुखातिब भी हो रहे हैं। हालांकि मैनिफेस्टो की बात करें महुआ के विकास के लिए तो बहुत सारे जो कैंडिडेट हैं उन लोग को ये कहना है कि जो है महुआ में जब चुनाव जीत जाएंगे तभी ये विकास करेंगे, यानी कि पहले से कोई विकास का प्रारूप जो है तय नहीं है। अभी हमारे साथ सकल राय जी जुड़ गए हैं, भूतपूर्व मुखिया भी रहे हैं मंगुराही पंचायत का, और इन दिनों पूरे महुआ में लगातार जनसंपर्क अभियान कर रहे हैं। इनका जो है माँ कामाख्या बस पड़ाव भी है और अभी हम यहीं पे मौजूद हैं। इनसे हम कुछ मुद्दे पे जानने की कोशिश करेंगे कि चुनावी मैदान में क्यों आए हैं और महुआ में समस्याएं क्या है, क्योंकि महुआ में जो है बहुत तरह की समस्याएं हैं, शहर के विकास के लिए तमाम तरीके की समस्याएं हैं। और थोड़ा सर आप आगे आ जाइएगा, तो पहले इनसे ही जानेंगे, उसके बाद इनके जो प्रस्तावक हैं या फिर जो लोग इनके समर्थक हैं इन लोगों से भी कुछ बातचीत कर लेंगे। बहुत बहुत स्वागत है Nation Tv Bihar पे आपका।
जी।
क्या शुभ नाम लिखते हैं सर?
शिवदयाल राय उर्फ सकल राय।
चुनाव में तो आप पहले से भी चुनाव लड़े हैं, मुखिया वाला पंचायत चुनाव, पंचायत चुनाव लड़े और नगर निकाय का चुनाव, तो दोनों में क्या डिफरेंट आपको नजर आ रहा है?
पंचायत चुनाव में जिस समय हम लोग थे ना, उस समय पैसा सरकार से बहुत कम मिल रहा था।
कब कब थे?
2001 में। जी।
एक से छः के रीजन में आप थे? हाँ,
जी, एक जी एक से दो हज़ार एक से छः तक। तो हमरा माने विचार हमेशा रहता है कि हम विकास का काम करें, समाज सेवा करें।
मतलब अपने पंचायत में कुछ ऐसा विकास का काम का उपलब्धि बताइए जो अभी भी दिखाई देता हो।
जो रोड का सब उस समय सोलिंग करवाएं, इनार का मरम्मत करवाएं, और आपसे कहें जे सरकारी अनाज मिला तो लोग को बंटवाएं। यहाँ तक कि वहाँ जब पैसा बोले कि हमको पैसा दीजिए, लाना है गेहूँ, तो बी डी ओ साहब के पैसा भी दिए पचास हज़ार रुपया। हम कहे, वो कहे जे दो चार दिन में दे देंगे, लेकिन दे दिए हमको दो चार दिन में, लेकिन उस दिन हम गेहूँ समाज में बंटवा दिए।
अब आप आ जाते हैं नगर निकाय पे, वो तो जो आपने किया और उस टाइम अच्छा मास्टर का भी टीचर लोग,
हाँ, टीचर लोग का बहाली किए तो हम किसी से उसका चाय भी नहीं पिए।
हैं, और वृद्धा पेंशन का लमसम पाँच छः सौ करवाए अपने रिजिम भर जी।
ये सब मतलब पंचायत के में आपका उपलब्धि रहा।
जी।
एजुकेशन के लिए भी आपने काम किया।
जी।
अच्छा ये अब ये आप आप सर नहीं बोलिएगा नहीं तो फिर थोड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा।
एजुकेशन
अच्छा।
एजुकेशन में जो आदमी हमारा दुश्मनी से भी थे, उनको भी हम टीचर में बहाल कर दिए।
अच्छा मतलब जो आपके एंटी भी थे उसको भी टीचर बना
एंटी भी थे तो उनको भी हम टीचर बना दिए। एक परिवार में दो आदमी के बना दिए।
तो अभी वो टीचर हैं।
अभी वो टीचर हैं।
कितना जो है नियुक्त करवाए थे?
नियुक्त तो लगभग वही बीस बाईस के हिसाब से।
अच्छा ये अब नगर पे आ जाते हैं महुआ में चूँकि चुनाव हो रहे हैं यहाँ पे समस्याएँ क्या हैं आपके नज़र में? महुआ में अगर आप चुनाव जीत जाते हैं पब्लिक आपको वोट करके सभापति बना देती है तो क्या कीजिएगा सबसे पहले?
गरीबों को जहाँ से होगा पाँच डिसमिल दस डिसमिल ज़मीन दिलाने का कोशिश करेंगे।
मतलब जो भूमिहीन है।
जो भूमिहीन है और गरीब को जो अनाज पानी बिना तरसता है, उसको कोशिश करेंगे कि सरकार से लेकर के उसको वितरण करवावें।
अच्छा ये भूमिहीन का आपने जो बातें कही है ये बहुत बड़ा अच्छी बातें हैं। कहाँ किस वार्ड में देखे हैं कि जहाँ लोग भूमिहीन हैं?
हर वार्ड में है सर भूमिहीन, लगभग।
हम लोग तो कुछ दिन पहले गए थे कैमरा पे भी दिखाए थे कि वार्ड संख्या पाँच।
और बहुत ऐसे गाँव में अभी हम घूमे हैं, जहाँ की देख रहे हैं कि रोड रास्ता का बहुत कठिनाई है, आबादी बहुत घनी है, उन लोग को रास्ता होना चाहिए, हैं।
नाला का भी समस्या न
नाला का भी समस्या आ रहा है सर।
अच्छा कई प्रत्याशी टक्कर में हैं तो आपको क्या लगता है कि जिस तरीके से चूँकि खासकर आप जिस बिरादरी से आते हैं तो उसमें बहुत सारे कैंडिडेट आ गए हैं आपको क्या लगता है वोट डिवाइड हो जाएगा या फिर सारे तबके के लोग जो है वोट करेंगे?
कोई आदमी बैठने के पक्ष में नहीं है, हैं। सब भाई जो है से अपना अपना कम या ज़्यादा मेहनत कर रहा है। माने समाज सेवा करते हुए जो समाज जिसको चाहेगा उनको बनाएँगे। हम लोग जाते हैं वोट मांगने के लिए नहीं जाते हैं, जाते हैं उनसे आशीर्वाद लेते हैं तो वो लोग हाथ रोकते हैं जो आप मुखिया जी ऐसा नहीं कीजिए। हम बोले सुनिए ना, हमारा छोटा भाई से लेकर बड़ा भाई, चचा भतीजा सब का मतलब हमारा प्यार चाहिए।
अच्छा एक चीज़ और है महुआ में आपने कहा कि जो भूमिहीन है और जो गरीब लोग हैं उसके लिए काम करेंगे शहर के विकास के लिए क्या प्लान है?
शहर के विकास के लिए माने जहाँ जैसा देखेंगे वैसा मतलब करेंगे।
ऐसे में क्या सोचे हुए क्या कुछ दिखाई अभी दे रहा है?
जैसे में दिखाई दे रहा है जो कोई दुकानदार है, उसके पास पूंजी नहीं है, हैं, तो उसको लोन दिलवाने का कोशिश करेंगे।
ये सब के लिए काम करें।
जी।
आपके पास फिर लौटते हैं और कुछ लोग से पहले और कुछ बातचीत कर रहे थे, आप बोल रहे थे, कौन बोल रहे थे अभी? आप ही बोल रहे थे क्या? हम्म हाँ अच्छा, आप आप क्या कहेंगे जिस तरीके से अभी सक्कल राय जी चुनाव मैदान में हैं, बहुत सारे प्रत्याशी मैदान में हैं, खासकर सभापति का जो सीट है उसी पे सब लोगों को फोकस है और सारे प्रत्याशी उस पर टारगेट किए हुए हैं, क्या कहेंगे इस संदर्भ में?
देखिए, ये जो शिवदयाल राय जी हैं, ये बहुत ही सच्चे हैं, ईमानदार हैं, इनके ऐसा कर्मठ नेता नहीं है। मतलब गरीबों पिछड़ों के साथ ये हमेशा साथ रहे हैं, शुरू से लेके अभी तक ये अपना जीवन मतलब पूरा राजनीति में गरीबों के मदद करने के लिए दे दिए हैं। तो इसी वजह से यही कारण है कि मतलब जहाँ जा रहे हैं वहाँ पे इनका मतलब अथी भीड़ जुट रहा है। वो जो महुआ नगर निगम नगर परिषद की जो जनता है से इनको सपोर्ट अथी कर रही है। बस यही।
ये मतलब जो भीड़ है ये वोट में तब्दील होगा इनके प्रति?
जे अभी तो अभी तक तो लग रहा है कि अथी तब्दील तब्दील होगा ही, और मतलब जनता को जो साथ है साथ मिल रहा है इनको, इससे मतलब मतलब पूरा चांस है कि इसे ये बिडिंग बिडिंग कैंडिडेट है।
बहुत बहुत शुक्रिया। आप कुछ बोलेंगे बाबा?
हम क्या बोलेंगे, हम कुछ नहीं बोलेंगे, हम इनके समर्थन में हाँ हम इनके पर हाँ इनका समर्थक है।
आप कुछ भी नहीं बोलिएगा, आप इनके जो है पूरा प्रस्तावक क्या लग रहा है इनका?
इनका माहौल तो ठीक रहा, हमारा तो बुझा रहा है कि ये जीते हुए पार्टी नज़र में आ रहे हैं, जैसा कि लोग समझ हाँ चुनाव में जीत जाएँगे।
करेंगे चुनाव जीत। और और कुछ लोगों से आप बोलेंगे सर? हाँ,
हम लोग जहाँ जाते हैं इन्हीं का मांग होता है कि मुझे शिवदयाल जी चाहिए दूसरा कोई नेता नहीं चाहिए। सब दिन काम करते हैं करते आए हैं और करेंगे। जनता के बीच कहते हैं कि आप ही को हम वोट देंगे। आप जहाँ जाते हैं कि आप ही को वोट देंगे। आपसे अच्छा ना कोई काम किया है ना करेगा।
आप क्या कहेंगे सर? कुछ बोलेंगे? महुआ में समस्याएं क्या है? क्योंकि चुनाव तो लड़ रहे हैं तो इनको लोग समर्थन कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे क्या मुद्दा है?
महुआ में मेन मुद्दा है रोड पर जाम की समस्या है, सफ़ाई की समस्या है, नाला, बिजली, सड़क इसकी पूर्ण समस्या है। इस सब का समाधान होना चाहिए। तो अनुमंडल अस्पताल है, उसमें बहुत भारी जाम की समस्या रहती है, उसमें मरीज़ को आने जाने में, एंबुलेंस को आने जाने में परेशानी होती है, वो सबको दूर होना चाहिए। हम लोगों को शिवदयाल जी से उम्मीद है कि ये खरा उतरेंगे और जनता की समस्या को पूर्ण दूर करेंगे, इसलिए हम लोग इनके समर्थन में हैं, पूर्ण रूप से इनको समर्थन में हैं। हम लोग चाहेंगे कि जीत जाए।
बहुत बहुत शुक्रिया। और कोई कुछ बोलेंगे? कोई लोग आप लोग बोलिएगा। हाँ, तो इनके पास फिर शिवदयाल जी के पास आ जाते हैं। सर, जिस तरीके से अभी माहौल, चूँकि अभी सिंबल भी अवेलेबल नहीं हुआ है, जनता के बीच जा रहे हैं, रिस्पॉन्स क्या मिला है पब्लिक से? चूँकि पब्लिक भी अभी खुल नहीं रही है, क्या कहेंगे?
पब्लिक जो है ना फूल नहीं रहे, लेकिन अनुभव होता है ना, जहाँ जाते हैं तहाँ दस बीस पच्चीस आदमी पीछे लग जाते हैं, हैं, और वो अपना वार्ड भर घुमाते हैं, जिस वार्ड में पैसते हैं उस वार्ड।
कितने वार्डों का अब अगर देखा जाए तो आपने विजिट कर लिया है अभी तक?
अभी तक हम लगभग पंद्रह से अठारह तक अभी कर लिए।
अच्छा, कुछ विरोधी लोग हैं जो आपके विरोध में बयान दे रहे थे, यूँ कहे तो जनता लोग भी कह रहे थे कि मतलब उनका निकलना मुश्किल है, क्या कहेंगे इस मुद्दे पे?
अच्छा वो तो हमरा तो समाजे गवा दे रहा है, हमारा आत्मा गवा दे रहा है कि जिस जिस ढंग से हमारा समाज पीछे है, आराम से हम निकलेंगे।
आप क्या कहें?
ये तो अथी जो जनता तय करेगी ना।
ये कहीं ना कहीं से सही भी बात है, विरोधियों का काम है विरोध करना और जनता जो है तय करेगी कि महुआ का जो सत्ता है, महुआ की सरकार है, कौन बनेगा, ये जनता जो है तय करेगी, किसी भी प्रत्याशी जो है तय नहीं करेंगे और साथ ही विरोधी भी। आप क्या कहेंगे?
मेरा कहना है कि महुआ में हाँ महुए के हैं माने वार्ड नंबर एक से आते हैं।
अच्छा, महुए के ही हैं।
तो इनका वोटर हो गया। मतलब पच्चीस वार्ड मिला के ना है तो हम एक से हैं। तो महुआ में जो लोग सब्ज़ी वगैरह बेचते हैं, चाहे छोटा मोटा दुकानदार लगाते हैं, उन लोगों को बेघर कर दिया गया है। और सरकारी हॉस्पिटल के बगल में बहुत सारा ज़मीन पड़ा हुआ है। तो हम चाहते हैं कि बनेंगे तो वहाँ छोटा छोटा रूम बना देंगे ताकि सब सारे लोग शिफ्ट हो जाएँगे, आराम से कमा खा सकेंगे और जाम भी उसे नहीं लगेगा। बेवजह रोड पर सबको भगा दिया गया इसे जाम की समस्या है। और।
हालांकि देखा जाए तो महुआ में जाम का समस्या, बहुत सारे लोगों का कहना है कि गांधी चौक पे एक फ्लाईओवर का निर्माण बहुत जरूरी है। हालांकि कुछ लोग कह रहे थे कि जो मुजफ्फरपुर और समस्तीपुर का जो सड़क है उसको शहर से अलग डाइवर्ट करके मूव किया जाए हाजीपुर के लिए, तभी महुआ में जाम की समस्याओं से निजात मिल सकता है। इसके साथ ही यहाँ पे शौचालय जगह-जगह लोग मांग कर रहे हैं कि कम से कम गांधी चौक पे दो तीन एरिया जो है वहाँ पे शौचालय बहुत ही मस्ट है। हालांकि जो प्रत्याशी सब हैं अपने अपने दावे कर रहे हैं और हम आपको ये भी बता दें कि जितने भी प्रत्याशी हैं वो लोग टक्कर दे रहे हैं। विकास का जो मुद्दा है कहीं ना कहीं से गौण हो जाता है और चुनाव चाहे विधानसभा हो, लोकसभा हो या फिर नगर निकाय या फिर पंचायत चुनाव, जो भी चुनाव होते हैं उसमें मूल रूप से प्रत्याशियों में कांटे की टक्कर हो जाती है और विकास का मुद्दा कहीं ना कहीं से गौण हो जाता है। यही कारण है कि क्षेत्र का विकास नहीं हो पाता है। हालांकि महुआ की जनता इनके तरफ भी है और भी बहुत सारे जो कैंडिडेट है उनके तरफ भी है, लेकिन महुआ की जनता, महुआ नगर परिषद की जो जनता है वो अभी ओपन नहीं हो रही है कि वो लोग वोट किसको करेंगे। अब देखना दिलचस्प होगा कि महुआ की जनता किसको वोट करती है और सभापति यहाँ से कौन बनते हैं।